हेलो गाइस, एक बार फिर आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। मैं आज आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ। कुछ दिन पहले आपको याद होगा मैंने वीडियो डाला था ये दो फिंच का, जो spice Finch है। फिंच एक्चुअली मुझे किसी ने दिया था, वो लोग दूसरे शहर शिफ्ट हो रहे थे तो उन्होंने मुझे सिर्फ ये फिंच दिया था। ये फिंच उनके पास कुछ दिनों से था, मुझे इसका पता नहीं था कि ये उनके पास बेबी था तब लाए थे या अडल्ट में वो लाए हैं। तो मैंने दो तीन बार पूछने के बाद उन्होंने मुझे ये बात बोली कि एक हफ़्ता पहले उनको ये जो बर्ड है उनके बाथरूम में मिला, मतलब उनका बाथरूम का जो खिड़की खुला हुआ था उसमें से ये दोनों बर्ड अंदर आए और आकर वो अंडा देना चाहते थे, अंडा ले करना चाहते थे। तो उनको जब ये बर्ड दिखाई दिया तो उन्होंने इसे पकड़ लिया और उन्होंने एक हफ्ते से उनको उनके पास रखा था। तो अब जब ये दूसरे शहर जा रहे थे, इनको पता चला कि मेरे पास ऑलरेडी एक पैरेट है, एक बर्ड है, तो इनको लगा कि मैं इन दोनों का ख्याल अच्छे से रख पाऊँगी, तो इस वजह से उन्होंने मुझे ये बर्ड दिया। पर जब उन्होंने ये बर्ड मुझे दिया, उन्होंने मुझे ये बात बताई नहीं थी कि एक हफ्ते पहले ही उन्होंने इसे पकड़ा है, कैप्चर किया है। मैं एक बात आप सभी को कहना चाहती हूँ, कैप्टिव बर्ड कैप्टिव ही रहते हैं, वाइल्ड बर्ड वाइल्ड ही रहते हैं। एक हफ्ते पहले उन्होंने इसे कैप्चर किया, इन दोनों बर्ड को अपने पास रखा। ये बहुत गलत बात है, इसके लिए मैं बिल्कुल बढ़ावा नहीं दूंगी। उन्होंने मुझे ये बर्ड देके गए हैं और मैंने उनको कहा कि ये बर्ड सिवाय सीड के और कुछ नहीं खा रहे, तो उन्होंने कहा वो वैसे ही खाते होंगे, हमें पता नहीं, पिछले एक हफ्ते से हम उन्हें सीड ही दे रहे हैं और वो खा रहे हैं। ये गलत है। ये जो है बर्ड, उसमें से एक बर्ड प्रेग्नेंट है, फीमेल बर्ड प्रेग्नेंट है, वो एग ले करना चाहती है, उस वजह से वो उनके बाथरूम में आए थे, वहाँ पे नेस्ट बना रहे थे और ये लोगों ने उसे कैप्चर करके अपने पास रखने की कोशिश की। ये गलत है, ये बहुत गलत है, हम ऐसे नहीं कर सकते हैं। ये जो बर्ड वाइल्ड के हैं, इन्हें वाइल्ड में ही रहना चाहिए, इनका अपना खुद का लाइफस्टाइल होता है, उनके लाइफस्टाइल को हमें डिस्टर्ब करने का कोई अधिकार नहीं है। तो मुझे जब ये बात उन्होंने बताई, मुझे बहुत बुरा लगा और इन दोनों बर्ड को मैंने रिलीज़ करने का सोचा। इन्हें फिर से वाइल्ड में भेजूंगी ताकि ये लोग वाइल्ड में अपनी ज़िंदगी अच्छे से गुजार सके। ये बर्ड कैप्टिव नहीं है, ना ये कैप्टिव में जी पाएंगे। रियो की बात अलग है क्योंकि रियो पैदा हुआ था ब्रीडर के पास, रियो के जो पेरेंट्स थे वो भी ब्रीडर के पास पैदा हुए थे, उनके जो पेरेंट्स थे वो भी ब्रीडर के पास पैदा हुए थे, मतलब वो सारे ब्रीडर्स के वहाँ पैदा हुए थे। तो ये प्रॉपर प्योर कैप्टिव बर्ड है, ये वाइल्ड में नहीं जी पाएगा क्योंकि इसे कैप्टिव में रहने की आदत है, वाइल्ड में नहीं। बट ये जो वाइल्ड बर्ड को उन्होंने कैप्चर किया है, इनको कैप्टिव में रहने का हैबिट नहीं है, ये नहीं जी पाएंगे। और मैं ये अन्याय नहीं करूँगी कि इनको मैं अपने पास रखूँ और उनको ऐसी ज़िंदगी दूँ जो केज में है। इनकी ज़िंदगी केज में ही रहेगी, क्योंकि अगर मैंने इनको बाहर छोड़ा, जैसे अब रियो चल रहा है, अगर मैंने इनको बाहर निकाला तो ये तो खुश नहीं रहेंगे, तो मैं इनको रिलीज़ करने वाली हूँ।
ये बर्ड बहुत ही जल्दी एग ले करने वाली है, इससे पहले मैं इन्हें रिलीज़ करूँगी ताकि ये बाहर जाके एग ले करे और अपनी ज़िंदगी हेल्दी और हैप्पी जिए।